राशि मेष ओवरव्यू।
आज के दिन की शुरुआत कुछ निराशापूर्ण हो सकती है, लेकिन दिन का अंत संतुष्टिजनक ही होगा। आपके धैर्य और दृढ़ता का आपके आसपास के लोगों पर सकारात्मक असर होगा और आपकी हर समस्या खुद ही हल हो जाएगी।
राशि मेष रोमांस।
आज आपको लगेगा कि प्यार मिलते वक्त सितारे आपके पैर पीछे खींच रहे हैं। आप आज अपने सही पार्टनर से मिल तो पाएंगे, पर डेटिंग की बात नहीं बन पाएगी। चिंता न करें, आगे जल्दी सफलता मिलेगी।
राशि मेष करियर।
नई योजना में आपको अपनी सच्ची भावनाओं व रचनात्मकता को अभिव्यक्त करना चाहिए। अनुभवी लोगों की सलाह लेने से आपको लाभ ही होगा। अगर आप अपने काम को पूरा कर सकें तो आज आप पाएंगे कि भविष्य में आपके करियर में तेजी से सुधार आएगा। अगर आप प्रबंधन के क्षेत्र में हैं तो आप अपनी संस्था के अच्छे मूल्यों को बढ़ा सकेंगे।
राशि मेष फाइनेंस।
व्यापार में तगड़ा झटका लगने का भय है, इससे बचने की कोशिश करें। अच्छा तो यह रहेगा कि इस तात्कालिक झटके से अपने व्यवसाय को बचाने का प्रयास करें। एक लक्ष्य बनाकर उसे पाने का प्रयत्न करें। कुछ ऐसे कर्मठ और निष्ठावान लोगों के साथ जुड़िए जो आपको अपने व्यवसाय में नई ऊंचाई छूने में मदद करें।
राशि मेष हेल्थ।
आज आपके लिए एक अच्छा मौका है, आप मोटापे पर काबू कर सकते हैं। आप वजन कम करके सिर्फ मोटापे की परेशानी से ही नहीं बचेंगे, बल्कि जीवन का आनंद भी लेंगे। यह आपको सदैव स्वस्थ रखने में सहायक होगा।
राशि वृष ओवरव्यू।
आज आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी। आज का दिन आप अपने प्रियजनों के साथ बिताएंगे। आप उनके साथ घर पर बैठकर खूब बातें करेंगे और मजा करेंगे। आप छोटी-छोटी खुशियां अपने परिवार के लोगों के साथ बांटेंगे। आप उनके साथ खरीदारी करने या फिर फिल्म देखने भी जा सकते हैं।
राशि वृष रोमांस।
आपकी रोमांटिक जिंदगी खिल रही है व आप इसका आनंद उठा रहे हैं। अपने प्रेमी को बाहर ले जाने पर पूर्णता का एहसास होगा। यदि आप अपने प्रेमी को परिवार वालों से मिलाना चाहते हैं तो आज ही उचित समय है।
राशि वृष करियर।
आज व्यावसायिक क्षेत्र में आने वाले मौके को हाथ से न जाने दें। इसका लाभ उठाने के लिए जो भी फैसला लेना हो जल्दी ही लें। इन कठिनाइयों से आपको भविष्य में आने वाली कठिनाइयों का सामना करने में मदद मिलेगी। आज अपने मार्ग में आने वाली सभी कठिनाइयों से आपको कुछ ना कुछ सीखने को ही मिलेगा।
राशि वृष फाइनेंस।
आज आपको लगेगा कि आपकी संस्था आपको काम के सिलसिले में विदेश भेजना चाह रही है, हालांकि आप थोड़े हिचक रहे हैं, पर बेहिचक विदेश जाने की तैयारी करें। विदेश में निवेश संबंधी आपका कोई भी कामकाज फायदेमंद साबित होने वाला है। जो काम अभी शुरू होने वाले हैं, सब आपकी मेहनत का सही फल देंगे।
राशि वृष हेल्थ।
आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आज आप स्वच्छ और संतुलित भोजन खाना पसंद करेंगे, जिससे आप खुद को ऊर्जावान महसूस करेंगे। आज कार्य करने की क्षमता कम हो सकती है, इसलिए आप जिम भी जा सकते हैं। कोशिश करते रहें, आप सही रास्ते पर चल रहे हैं।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज आध्यात्म की ओर आपका रुझान ज्यादा रहेगा। आप अपनी जिंदगी में धर्म के महत्व को जान पाएंगे। आज आप अपने भीतर झांकना चाहेंगे और इसके लिए ये समय बिल्कुल सही है। इस राह पर चलने से आपको सुख शांति मिलेगी।
राशि मिथुन रोमांस।
आज आप नीरसता को अपनी जिंदगी में न आने दें। कुछ ऐसा करें जिससे आपकी रोमांटिक जिंदगी में जोश एवं उत्साह पैदा हो सके। अंततः आप और आपका साथी जीवन के निश्चित पथ पर चलने में सक्षम होंगे। आपसी रिश्तों को मजबूत करने का भरसक प्रयास करें, तत्पश्चात उसका नतीजा देखें।
राशि मिथुन करियर।
यदि आप मॉडलिंग के जगत में काम करते हैं तब एक अच्छा प्रस्ताव आपको मिल सकता है। इस अवसर का पूरा पूरा लाभ लें और पूरे मन से अपेक्षाओं को पूरा करें। इसके लिए कुछ अतिरिक्त काम करना पड़े तब भी अपने भविष्य के लक्ष्यों की पूर्ति के लिए इसे अवश्य करें।
राशि मिथुन फाइनेंस।
अगर आपको शेयर ट्रेडिंग का शौक है तो आज का दिन आप अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। आज के दिन आप अपनी किस्मत ही नहीं, अपने अनुमान का भी काफी इस्तेमाल कर सकते हैं।
राशि मिथुन हेल्थ।
ज्यादा तनाव में रहने वाले लोगों को सावधान रहने की आवश्यकता है। अगर आप ज्यादा वजह से परेश अगर आप ज्यादा वजन से परेशान हैं तो उसे भी कम करें, क्योंकि यही आपके लिए लाभदायी है। सिर्फ शाकाहारी खाना लें और नियमित व्यायाम करें। आपको लाभ होगा यदि आप साधना को अपने जीवन का नियमित स्थान दें।
राशि कर्क ओवरव्यू।
बहुत लंबी प्रतीक्षा के बाद कानूनी लड़ाई का फैसला आपके हक में रहेगा। अब आप चैन की सांस ले सकते हैं। आपके वकील की सलाह अब काम आएगी। परिस्थिति को ध्यान से समझें और जरूरी कदम उठाएं। इस कानूनी मुद्दे को अब पूरी तरह से खत्म कर दें।
राशि कर्क रोमांस।
आज रोमांस के लिए अत्यंत सकारात्मक समय है। अपने प्रेमी को कार्ड आदि लिखकर भेजने के लिए आप इस कार्य के लिए प्रशंसा पाएंगे। आज आपके पास ये सोचने का समय है कि ये संबंध आपके लिए कितना सुखद व आनंददायक रहा।
राशि कर्क करियर।
आज आप किसी अच्छे प्रोफेशनल से मिल सकते हैं जो कि अपना अनुभव आपके साथ बांटेगा और आपको प्रोत्साहित करेगा। यह भी संकेत है कि वो आपको सफलता की राह पर आगे बढ़ाएगा। इसलिए ये आपके हित में है कि आप इस अवसर को हाथ से न जाने दें और इससे कुछ सीख लेकर लाभ उठाएं।
राशि कर्क फाइनेंस।
धीमी चाल से जीत का इरादा, यही आज आपका आर्थिक मंत्र होना चाहिए। आपको अपने निवेश का तुरंत तो कोई फायदा नजर नहीं आ रहा है, पर आगे चलकर लाभ सुनिश्चित है। कोई चिंता ही नहीं कीजिए, एकदम बेफिक्र हो जाइए। सोच समझकर किए निवेश का यही तो फायदा है कि देर से ही सही पर लाभ होना तय है।
राशि कर्क हेल्थ।
आज आप अपने स्वास्थ्य को उच्च स्तर पर पाएंगे। आपके पास सही मात्रा में ऊर्जा है तो इसका उपयोग जरूरी व्यायाम करने में करें। आप खुद को स्वस्थ रखने की अच्छी आदत को बनाए रखें। आप देखेंगे कि आप ऊर्जावान और स्वस्थ महसूस करेंगे।
राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आप आत्मविश्लेषण के मूड में हैं। आप सोचेंगे कि आप जिंदगी में कहां तक सफल हुए हैं और इसके लिए आपको कितनी मेहनत करनी पड़ी है। आप ये भी सोचेंगे कि अब आगे जिंदगी आपको कहां ले जाएगी। इस आत्मविश्लेषण से आपको अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में सफलता मिलेगी। अपनी सफलताओं के लिए अपने आप को शाबाशी दीजिए।
राशि सिंह रोमांस।
आज आप अपने पार्टनर के प्यार का सामर्थ्य जानेंगे और वे भी आपके बारे में ऐसा कर पाएंगे। पार्टनर शारीरिक, मानसिक और बौद्धिक रूप से आपको संतुष्ट करेगा। रोमांस की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए उत्तम है। मौके का फायदा उठाएं। लंबे समय से रिश्ते में बंधी जोड़ियां आज रिश्ते के ठहराव की तारीफ करेंगी।
राशि सिंह करियर।
आप जिस करियर के बारे में सोच रहे हैं उसके बारे में अपने दोस्तों की सलाह लेने में जरा भी न हिचकिचाएं। वो अपने दिल से आपका हित चाहते हैं और आपको अच्छी सलाह देंगे। आप इस बात को लेकर अपने दोस्त से सलाह जरूर करें। इससे अंत में आपको ही लाभ होगा।
राशि सिंह फाइनेंस।
आज का दिन आपको सभी तरफ से लाभ पहुंचाने वाला है। आपको आज इस बात का बड़ा संतोष होगा कि आपकी स्थिति अब सुदृढ़ हो रही है। आपकी कोई लॉटरी तो नहीं निकलने वाली, लेकिन इतना तो है कि आपकी परीक्षा का अच्छा परिणाम तो मिलने ही वाला है। चिंतित न हो, कुल मिलाकर आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर होती जा रही है और निकट भविष्य में इसमें कोई गिरावट का भी डर नहीं है।
राशि सिंह हेल्थ।
आज आप में काम करने की क्षमता कम रहेगी। आज आप खुद को किसी कार्य में व्यस्त रखें और हिम्मत बनाएं। हो सके तो आप अपना ध्यान धार्मिक कार्यों में लगाएं। इससे आपका तनाव भी कम होगा और दूसरों की भावनाओं से भी जुड़े रहेंगे।
राशि कन्या ओवरव्यू।
आज आप किसी तीर्थ यात्रा पर जाने की सोचेंगे। आपका रुझान आध्यात्म की ओर रहेगा। आप अपनी जिंदगी में धर्म के महत्व को भी जानना चाहेंगे। इस राह पर चलने से आपको खुशी मिलेगी।
राशि कन्या रोमांस।
आज आपको अपने आप में झांकने का अवसर मिलेगा। अपने संपूर्ण विकास के लिए कुछ अच्छे निर्णय लेने होंगे। इसलिए अपने साथी को अपनी भावनाओं से अवगत कराएं। ये निश्चित कर लें कि आपका साथी भी वैसा ही महसूस करता है।
राशि कन्या करियर।
उच्च अधिकारियों से आप खुशखबरी की उम्मीद कर सकते हैं। आपने अपनी संस्था के लिए जो कड़ी मेहनत की थी, अब उसका फल आपको जरूर मिलेगा। ये लाभ किसी भी रूप में मिल सकता है, जैसे कि तारीफ, प्रमोशन, विदेश यात्रा, तनख्वाह में वृद्धि या फिर अपने विभाग में जो बदलाव आप चाह रहे थे वो भी मिल सकता है। आपको जो मिल रहा है उसे पूरी खुशी से स्वीकार करें।
राशि कन्या फाइनेंस।
आज आपको ये जानकर खुशी होगी कि आपका नकदी का स्तर उतना बढ़ गया है जितनी की आपको आवश्यकता थी। इससे आप अपनी मर्जी के मुताबिक खर्च तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन कम से कम किसी से ऋण लेने की आवश्यकता नहीं रहेगी। आज अपने धन को लेकर थोड़ा संभल कर चलें। आने वाले कठिन समय में आपको अपने इस कदम पर खुशी होगी।
राशि कन्या हेल्थ।
अगर आपको बालों की समस्या है तो अब वह सुधरती नजर आएगी। आप इसका स्वागत करें और इस बदलाव का इस्तेमाल अच्छा महसूस करने और स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने में करें।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आप कुछ ऐसा करेंगे जिससे आप अपने आसपास के लोगों को प्रभावित कर सकेंगे। आज आपकी योग्यताएं अपनी चरम सीमा पर हैं। हर क्षेत्र में आपका प्रदर्शन सराहनीय रहेगा, लेकिन इस बात का गुमान अपने मन में न आने दें, वरना आपके दोस्त ही आपके खिलाफ हो जाएंगे।
राशि तुला रोमांस।
सामाजिक कार्य हेतु किसी स्थान पर अगर आप आज निकलते हैं तो आपको एक खास व्यक्ति मिल सकता है। वह जगह कॉफी की दुकान या डांस बार भी हो सकती है। इस नए व्यक्ति के साथ आप डेट पर जा सकते हैं। इसके साथ रिश्ता बनाना आपके लिए रोचक रहेगा।
राशि तुला करियर।
अपनी असीमित ऊर्जा के बल पर आप काम के बोझ को आसानी से वहन कर पाएंगे। अच्छी बात यह है कि विषम परिस्थितियों में भी आप बिना किसी परेशानी के आसानी से काम कर लेंगे, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि काम के बीच में आप आराम भी करते रहें।
राशि तुला फाइनेंस।
जरूरत है कि आप व्यवसाय के नए विकल्प पर तुरंत और सकारात्मक ढंग से सोचें। इसका आपको बड़ा फायदा मिलेगा। आप इस विकल्प को अपनी मेहनत से हकीकत में बदल दीजिए। व्यवसाय में सफलता का मूल मंत्र यही तो है। थोड़े बहुत उतार चढ़ाव के साथ आपकी आर्थिक स्थिति लगातार ठीक होती जाएगी। कभी किसी छोटे मोटे बदलाव से चिंतित ना हो, क्योंकि आप अपनी मेहनत से ऐसे आर्थिक संकटों से तुरंत पार पा लेंगे।
राशि तुला हेल्थ।
आज आप खुद को तनाव मुक्त पाएंगे। ये आपके लिए बहुत अच्छा तोहफा है। आज का दिन खूब मजे में बिताएं, क्योंकि अच्छा मूड और कम तनाव आपकी सेहत के लिए फायदेमंद है। आज आपको बाहर जाने का भी मौका मिलेगा, इसलिए खूब मस्ती करें।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
किसी नजदीकी रिश्तेदार के साथ आपका रिश्ता खराब हो सकता है। आज अपनी तरफ से अपने रिश्ते को सुधारने की पूरी कोशिश करें। इसकी शुरुआत आप अपनी जुबान पर काबू रख के कर सकते हैं। सही संप्रेषण से आपको बहुत मदद मिलेगी। लेकिन अगर आपको लगता है कि स्थिति आपके नियंत्रण से बाहर है तो आपका खामोश रहना ही बेहतर होगा।
राशि वृश्चिक रोमांस।
आज आपके प्यार में डूबे रहने का दिन है। पार्टनर आपको बार बार छेड़ेगा। आप दोनों दिन भर आनंद करेंगे। आपको लगेगा कि दोनों के पास एक दूसरे के लिए समय और ऊर्जा है।
राशि वृश्चिक करियर।
अपने काम के बारे में गंभीरता से सोचने का समय आ गया है। अगर आप बिना सोचे समझे अपने काम को बदलते हैं तो हो सकता है आपको इच्छित परिणाम न मिल सकें। आज बहुत से व्यावसायिक मौके आपके रास्ते में आ रहे हैं, लेकिन कोई भी निर्णय लेने से पहले आपको भली प्रकार से सोच लेना चाहिए। लेकिन इस बात का भी ध्यान रखें कि आप इस मौके को हाथ से न जाने दें।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
जमीन जायदाद बेचने के लिए यह दिन शुभ है, इसलिए अगर आप कोई जमीन खरीदना या बेचना चाहते हैं तो ये दिन आपके लिए लाभकारी है। आप ये सुनिश्चित कर लें कि आपने सभी जमीन संबंधित कागजात ध्यानपूर्वक जांच लिए हैं, क्योंकि सिर्फ एक मंगलकारी दिन आपको इतने बड़े लेन देन में भूल चूक होने से नहीं बचा सकता।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज आप कल रात के सपने से परेशान हो सकते हैं। इससे आप ढंग से आराम भी नहीं कर सकते। ज्यादा परेशान न हों और सकारात्मक सोच लाएं और पर्याप्त आराम करें।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज आध्यात्म की ओर आपका रुझान पहले से अधिक रहेगा। आप धार्मिक और आध्यात्मिक मान्यताओं के बारे में सोच विचार करेंगे। इससे आपकी अपनी जिंदगी के बारे में समझ बढ़ेगी।
राशि धनु रोमांस।
आप अपने प्यार को अपने शारीरिक रिश्ते से ज्यादा अहमियत देते हैं। आप महसूस करते हैं कि आपका साथी आपको अपने निजी फायदे के लिए इस्तेमाल कर रहा है, न कि वो भावनात्मक रूप से आपसे जुड़ा है। आज के दिन इन विचारों को हवा में उड़ा दें और इस ओर से अपने आप को निश्चित कर लें।
राशि धनु करियर।
संकेत है कि आपके अपने उच्च अधिकारियों के साथ मतभेद हो सकते हैं। अगर ऐसी परिस्थिति सामने आती है तो अपने गुस्से को काबू में रखें। जो भी बोलें तोल मोल कर ही बोलें। अगर बात बिगड़ती नजर आए तो बातचीत से बात को सुलझाने की कोशिश करें। आखिरकार ये वैचारिक मतभेद ही तो है। अगर आपको लगता है कि दूसरे इंसान के अहम के कारण बात बिगड़ सकती है तो बिना कुछ बोले ही हट जाएं।
राशि धनु फाइनेंस।
यदि आप अपनी किसी संपत्ति को लंबे समय से बेचना चाह रहे हैं तो आपको आज के दिन की दशा देखनी चाहिए। अगर आपका किसी संपत्ति पर विवाद चल रहा है तो आज के दिन सभी विवादों का निपटारा हो जाएगा। यह समय आपके लिए लाभकारी सुनहरा बदलाव बनकर आएगा। फिर भी लेन देन की इस प्रक्रिया के लिए परिश्रम करना आवश्यक है, क्योंकि ये पूर्ण होने में समय लेती हैं।
राशि धनु हेल्थ।
आज आप कुछ शांत दिखेंगे, परंतु अंदर से आप परेशान हैं। दिमागी तनाव आज ज्यादा रहेगा, इसलिए आज शांति के लिए दोस्तों और घर वालों के साथ समय बिताएं। आप जल्द ही बहुत अच्छा महसूस करेंगे।
राशि मकर ओवरव्यू।
हफ्ते भर से चली आ रही बहस और तनाव से आप खुद को थका हुआ सा पाएंगे। ज्यादा तनाव न लें और झगड़े से बचने की कोशिश करें। अपने दोस्तों और परिजनों से प्यार से पेश आएं और अगर कोई बात बिगड़ भी जाए तो उसे प्यार और समझदारी से सुलझाने की कोशिश करें। इससे आपको खुशी और मानसिक शांति मिलेगी।
राशि मकर रोमांस।
आज आप आकर्षण का केंद्र बने रहेंगे। आपकी मस्त अदा किसी को बहुत ज्यादा भाएगी। अगर आप किसी पार्टी में दोस्तों के साथ पहुंचते हैं तो आप छाए रहेंगे। सज धज कर जाएं। आज रात आपके हैरान होने की पूरी संभावना है।
राशि मकर करियर।
व्यावसायिक क्षेत्र में सफल होने की इच्छा से आपको सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। अपनी ऊर्जा का स्तर ऊंचा रखें व अपनी कंपनी की हर तरह से मदद करते रहें। इससे आपको सफलता जरूर मिलेगी। अगर आप पैसे के प्रबंधन से संबंध रखते हैं तो आपको सफलता जरूर मिलेगी, क्योंकि आप अपने काम में कोई गलती नहीं करेंगे।
राशि मकर फाइनेंस।
अपना लेखा जोखा देखें और देखें कि किस मद में धन की कमी पड़ रही है, क्योंकि आज कहीं से अचानक पैसा मिलने की उम्मीद है। उससे आप पुराना कर्ज भी चुकता कर देंगे। ऐसा करके आपको बड़ी तसल्ली मिलेगी। आप पैसे के मामले में आज थोड़ा सतर्क भी रहें। आप देखेंगे कि इससे आपको बड़ा फायदा मिला।
राशि मकर हेल्थ।
आज आप अपने परिवार वालों के साथ सेहत की जांच के लिए जाएं। ध्यान रहे दांतों की जांच जरूर कराएं और पाचन क्रिया भी ठीक चले। आज अगर आपने ध्यान लगाकर चेकअप करा लिया तो आप भविष्य में आने वाली परेशानी से बच जाएंगे।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज आप अपने घर वालों व दोस्तों के साथ मजा लेंगे, जिससे आपके घर पर खुशियों का माहौल बना रहेगा। बहुत समय से घर पर चल रहे झगड़ों से आपको मुक्ति मिलेगी। आज आपके कुछ रिश्तेदार आपके घर आ सकते हैं। आज आपके घर व उसके आसपास का माहौल आपको संपूर्णता का एहसास कराएगा।
राशि कुंभ रोमांस।
आज आप अपने आप को अपने ऑफिस के अकेले सहकर्मियों की ओर आकर्षित पाएंगे। ज्यादा शर्मीले ना बने और ना ही सीमा लांघें। धीरे धीरे आगे बढ़ें और पहल करें।
राशि कुंभ करियर।
अगर आपकी अपनी संस्था है और आप कोई छोटा मोटा व्यवसाय करते हैं तो आपको अपने कर्मचारियों को लेकर परेशानी हो सकती है। ये उनके बीच का झगड़ा हो सकता है या फिर किसी को फिर से नौकरी पर रखने का मुद्दा। आप पर इस समस्या का प्रभाव पड़ सकता है।
राशि कुंभ फाइनेंस।
कुछ वस्तुएं जिन्हें आप बहुत पहले खो चुके थे, आपको आज वो मिल जाएंगी। ये आपके लिए कोई विशेष वस्तु हो सकती है। आज का दिन आपके लिए सबसे अच्छा है क्योंकि आज आप अपनी बहुमूल्य वस्तुएं प्राप्त कर सकते हैं। अपनी आंखें सतर्कतापूर्वक खुली रखें क्योंकि आज आपको जो चीजें प्राप्त होंगी उनमें से एक वस्तु इतनी मूल्यवान है जिसे आप कभी भी प्राप्त नहीं कर सकते थे।
राशि कुंभ हेल्थ।
आज आपको रोड पर चलते समय बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है। तारे संकेत कर रहे हैं कि अगर आपका किसी यात्रा पर जाने का मन बन गया है तो उसे टाल दें। अगर हो सके तो कोशिश करें कि आप किसी वाहन के पीछे ना चलें। बाद में पश्चाताप करने से अच्छा होगा कि आप पहले ही सावधानी बरतें।
राशि मीन ओवरव्यू।
आपके परिवार का कोई सदस्य अथवा कोई मित्र आपको निराश कर सकता है और आपके सामने कोई परेशानी भी खड़ी कर सकता है। गुस्से में आकर शायद आप उन्हें डांटना चाहें, लेकिन अच्छा होगा कि आप उसे प्यार से ही समझाएं। उनको सजा देने की बजाय प्यार से समझाना ही ठीक होगा, तभी उन्हें अपनी गलती का एहसास होगा।
राशि मीन रोमांस।
आज आपको आश्चर्यजनक रूप से इंटरनेट के माध्यम से आपकी खोज का कोई पार्टनर मिल सकता है। इसके साथ बंधन या विवाह योग की पूरी संभावना है। ये रिश्ता आजीवन साथी के रूप में सफल होगा।
राशि मीन करियर।
अपनी व्यावसायिक सीमा को बढ़ाने के लिए ये दिन बहुत अच्छा है। ये वो दिन है जबकि आपके कदम धरती पर नहीं टिकेंगे। इस समय आप आत्मविश्वास से भरे रहेंगे। आपका रुझान अपनी व्यावसायिक और सामाजिक योग्यताओं को बढ़ाने में रहेगा। समय निकालकर अपनी ताकत और कमजोरी को पहचानने की कोशिश करें और फिर उन्हें सुधारने की कोशिश करें। देखना, आज किए गए सुधार लंबे समय के लिए आपको लाभ देगा।
राशि मीन फाइनेंस।
समुद्र या पानी से संबंधित उद्योग से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन काफी फायदेमंद है। मोती हो या मछली, सब पानी से मिलते हैं और इनका धंधा करने वाले आज अच्छे फायदे में रहेंगे। असल में आज ग्रह और सितारे उनके पक्ष में हैं जिनका कामकाज किसी न किसी रूप से समुद्र और पानी से जुड़ा है।
राशि मीन हेल्थ।
आज आपको अपने स्वास्थ्य का ज्यादा ध्यान रखना होगा, जैसे सिर दर्द, जोड़ों का दर्द, यह सब आपकी लापरवाही के कारण ही है। ये जरूरी है कि आप सुबह टहलने जाएं, व्यायाम करें ताकि यह सब सुधारा जा सके।